नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज इस क्लास में हम मिशेल फुको के बारे में चर्चा करेंगे। मिशेल फुको एक प्रमुख उत्तर आधुनिक एवं उत्तर संरचनावादी विचारक हैं। इनका जन्म 1926 को फ्रांस के अंदर हुआ। कहाँ हुआ? फ्रांस के अंदर हुआ। तो ये प्रमुख फ्रांसीसी विचारक हैं। और फ्रांसीसी जो विचारकों की अगर हम चर्चा करें तो ऑगस्ट काम्टे से लेकर दुर्खिम से लेकर लेवी स्ट्रास और पियरे बारदेयू, एक लंबी लिस्ट है। तो इन सब का प्रभाव पड़ना स्वाभाविक सी बात है, फुको पे पड़ना ही पड़ना है। और फ्रांसीसी समाजशास्त्रियों के बारे में कहा जाता है कि इनकी जो लैंग्वेज है वो बहुत टफ है, आसानी से समझ में आती नहीं है। तो इसलिए हमें जब इनको पढ़ते हैं तो हमें भी दिक्कत होती है। तो आज मेरा प्रयास है कि इस कठिन भाषा को सरल भाषा में हम किस प्रकार से समझ सकते हैं। तो आज हम इनके जीवन परिचय, इनकी पुस्तकें कौन-कौन सी है, इनकी जो अवधारणाएं हैं, पागलपन एवं सभ्यता की, पुरातत्व के ज्ञान की, बर्थ ऑफ क्लिनिक, कामुकता की अवधारणा और इनकी जो बेस थियरी है, ज्ञान, शक्ति एंड व्यक्ति, ज्ञान, शक्ति और व्यक्ति, ये इनके त्रिकोण हैं, ये त्रिमूर्ति इनको कह सकते हैं। सारा का सारा इन्होंने इसी को स्थापित करने के लिए लिखा है। ज्ञान की शक्ति को स्थापित करने में अपना पूरा जीवन इन्होंने समर्पित किया है। उत्तर आधुनिकता के बारे में इनके क्या विचार है को जानने का प्रयास हम करेंगे। तो इनका जन्म फ्रांस के अंदर हुआ है और कई एक दो बार कमेंट आते रहते हैं, सर इनके पिताजी का क्या नाम था? मैं भाई क्यों पूछ रहे हो कि सर परीक्षा में पूछ लिया जाए तो? मैं कहता हूं क्या आज तक ऐसा कभी पूछा गया है कि नहीं पूछा गया? तो फिर कहता हूं मैं तो फिर दादा का नाम याद करना पड़ेगा, परदादा का नाम याद करना पड़ेगा। तो आप ज्यादा डीप में मत जाइए, आप ईयर और उनका ईयर जो देश है वो याद कर लीजिए, उनकी डेट ऑफ बर्थ, उनका बाप का नाम, दाद, दादा का नाम याद करने की आवश्यकता नहीं है। तो मिशेल फुको है वो मूल रूप से दार्शनिक है। क्या है? मूल रूप से दार्शनिक है। इनके पिता और इनके दादाजी डॉक्टर थे, इसलिए इन्होंने ज्यादातर है जो लिखा है बीमारियों के ऊपर इन्होंने लिखा है, पागलपन पे लिखा है, उसका प्रभाव कहीं ना कहीं पड़ता है परिवार का। और दादा और पिता चाहते थे कि ये भी डॉक्टर बन जाए, लेकिन ये इनको मंजूर नहीं था। तो मूल रूप से ये दार्शनिक है। हम इनकी गणना उत्तर आधुनिक विचारक और उत्तर संरचनावादी विचारकों में करते हैं। इनके जो शोध का विषय था, इनका जो पीएचडी था वो था पागलपन एवं और सभ्यता।
क्या था? पागलपन एवं सभ्यता। क्लासिकल युग से पागलपन इतिहास, क्लासिकल युग में प्राचीन समय में पागलपन का क्या इतिहास रखा है, इस विषय पे इन्होंने अपना शोध कार्य है वो पूरा किया था। अगर हम इनके प्रभाव की बात करें कि इन पर किन किन का प्रभाव पड़ा है, क्योंकि ये भी प्रश्न है वो आजकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो इन पे जो शक्ति की जो अवधारणा है वो इन्होंने नित्से से ली है। किससे ली है? नित्से से ली है। इनके अलावा जो इनका संरचनावाद है उस पर लेवी स्ट्रास का प्रभाव है। भाषावाद पे, भाषा पे भी इन्होंने लिखा है, उस पे सोसरे का प्रभाव है। अस्तित्ववाद से भी ये प्रभावित रहे हैं सार्त्र के। और कार्ल मार्क्स का जो आर्थिक निर्धारणवादी है सिद्धांत है, उससे भी ये प्रभावित रहे हैं। और इन्होंने कहीं ना कहीं मार्क्सवादी विचारधारा को ही पुनः स्थापित करने का प्रयास है वो अपने सिद्धांत के माध्यम से किया है। और ये मैक्स वेबर के बुद्धि संगतता, तर्क संगतता सिद्धांत से प्रभावित रहे हैं। तो किसी एक से प्रभावित नहीं रहे हैं, ये अलग अलग विचार को उन्होंने अलग अलग अवधारणाएं ली है और उसके आधार पर अपना सिद्धांत इन्होंने प्रस्तुत किया है। तो जब ये ज्ञान, शक्ति और व्यक्ति, ज्ञान, शक्ति और व्यक्ति, व्यक्ति की जब बात करते हैं तो उसका तात्पर्य उनका शारीरिक जैविक शरीर से होता है। तो ये इनका अध्ययन का त्रिकोण है, तीन कोण है और तीनों के बीच में क्या है, एक कोण क्या हो गया, ज्ञान का हो गया, शक्ति का हो गया और व्यक्ति का हो गया। और इन सब के बीच में है विमर्श, डिस्कोर्स। डिस्कोर्स इनके बीच में है। अगर हम इसकी बात करें, ये तीन कोण है तो एक शक्ति हो गया, एक ज्ञान हो गया, एक व्यक्ति हो गया, और इन सब के बीच में है वो है डिस्कोर्स, यानी ज्ञान, शक्ति, व्यक्ति बगैर विमर्श के, बगैर डिस्कोर्स के शून्य है। कैसे शून्य है उसको हम जानने का प्रयास करेंगे। इन्होंने अनुवासिकी की अवधारणा भी प्रस्तुत की है। तो इन सब पे डिटेल में हम चर्चा करेंगे, एक एक करके इन सभी सिद्धांतों को हम समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन उससे पहले एक नजर इनकी प्रमुख पुस्तकों पे डाल लेते हैं कि इन्होंने कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी है। तो इन्होंने मैडनेस एंड सिविलाइजेशन, ये इनका शोध का विषय था। क्या था? शोध का विषय था सभ्यता और पागलपन, पागलपन और सभ्यता 1961 के अंदर इन्होंने इसे पुस्तक के रूप में प्रकाशित करवाया था। इससे पहले इससे मिलता जुलता अब इन्होंने एक पुस्तक और लिखी थी उन्नीस सौ चौवन के अंदर। उन्नीस सौ चौवन के अंदर इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, उसी का ये संशोधित रूप है जिसका नाम था उन्नीस सौ चौवन में इनकी जो पुस्तक थी वो थी mental illness and psychology. Mental illness, मानसिक विक्षिप्ति या मानसिक रोग, मानसिक रोग और मनोविज्ञान और मनोविज्ञान, मेंटल इलनेस एंड साइकोलॉजी उन्नीस सौ चौवन में लिखी थी और इसके बाद में ये पुस्तक उन्नीस सौ इकसठ के अंदर इन्होंने संशोधित करके लिखी है। इनके अलावा इनकी जो पुस्तकें हैं वो है the birth of clinic उन्नीस सौ तिरसठ, the order of things उन्नीस सौ छियासठ में। इसके अंदर ये जो वंचित वर्ग है, जो निम्न वर्ग है, उनके बारे में लिखते हैं, उनको मुख्य धारा में किस प्रकार से लाया जा सकता है। यानी जो कार्ल मार्क्स का वंचित वर्ग था उसको मुख्य धारा में कैसे लाया जाए, उसको इन्होंने स्थापित करने का प्रयास किया है इस पुस्तक के अंदर। द आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज, पुरातत्व का ज्ञान या ज्ञान का पुरातत्व है, उन्नीस सौ उनहत्तर के अंदर आई थी और उन्नीस सौ नवासी के अंदर इसका हिंदी अनुवाद, सॉरी अंग्रेजी अनुवाद हुआ था। तो ये पुस्तकें हो गई the birth of clinic, the order of things, the archaeology of knowledge, discipline and punish, अनुशासन और दंड, किस प्रकार से जो अपराधी है उन या उनको समाज के जो लोग हैं उनको अनुशासन में रखने के लिए दंड की व्यवस्था की गई है और इसका इतिहास क्या है, दंड शास्त्र का इतिहास है वो इसमें स्पष्ट करते हैं। ये पुस्तक उन्नीस सौ पिचहत्तर में आई थी। इसी प्रकार से the history of sexuality, the history of sexuality इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है। इस पुस्तक को ये कुल छह वॉल्यूम में लिखना चाहते थे, लेकिन इनके तीन ही वॉल्यूम है वो आए हैं। तो पहला वॉल्यूम तो हो गया द हिस्ट्री ऑफ सेक्सुअलिटी उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर ये पहला, और the use of pleasure, the use of pleasure ये इसका सेकंड वॉल्यूम है। क्या है? सेकंड वॉल्यूम है। The care of self, the care of self उन्नीस सौ चौरासी ये इसका तीसरा वॉल्यूम है। आपका प्रश्न है, मैंने कहा था कि लास्ट में पूछना कि उत्तराधुनिकता क्या है या उसके थिंकर क्या है, तो ये उत्तराधुनिक विचारक ही हैं। इनके अलावा और बहुत सारे उत्तराधुनिक विचारक हैं जिन पे मैं क्लासेस लगा चुका हूं या इन फ्यूचर लगाऊंगा। तो इन्होंने जितनी भी अवधारणाएं दी है उन सब के अंदर वो शक्ति की अवधारणा को स्थापित करना चाहते थे। क्या करना चाहते थे? शक्ति की अवधारणा को स्थापित करना चाहते थे। इसके लिए इन्होंने सबसे पहले जो शक्ति की खोज है वो पुरातत्व में की है कि किस प्रकार इतिहास के अंदर शक्ति है वो छिपी हुई थी। तो इन्होंने शक्ति की प्रकृति क्या है, इसका उद्गम क्या है, इसके सोर्स क्या है, इन सबको खोजने का प्रयास इन्होंने पुरातत्व के जो उनका अध्ययन था उसमें किया है और इसको एक पद्धति के रूप में देखा है। पुरातत्व को इन्होंने एक पद्धति शास्त्रीय अध्ययन के रूप में रखा है की और हर की चीज के अंदर वो पुरातत्व यानी अतीत के अंदर जाते हैं। जो Michel Foucault है, चाहे वो सभ्यत पागलपन की बात कर रहे हो, चाहे वो अनुशासन की बात कर रहे हो, चाहे वो कामुकता की बात कर रहे हो, सबको खोजने का प्रयास है वो कहाँ करते हैं? अतीत में करते हैं, पुरातत्व में करते हैं। तो पुरातत्व को इन्होंने एक पद्धति के रूप में प्रयोग में लिया है। इससे पहले मैं एक नजर है वो इनका जो शोध का विषय था उस पर डाल लेता हूं ताकि ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो पागलपन एवं सभ्यता, पागलपन एवं सभ्यता जो कि इनके शोध का विषय था, तो ये पहला अध्ययन था विकसितों पे, मेडनेस एंड सिविलाइजेशन 1961 के अंदर ये पर इनका जो शोध कार्य था वो पुस्तक के रूप में प्रकाशित हुआ था। उन्नीस सौ नवासी के अंदर इसका अनुवाद हुआ था। तो इन्होंने पागलपन के बारे में जो भी इतिहास रहा है उसको लिखा है। तो उन्होंने कहा कि सन सोलहवीं शताब्दी से पहले, सन सोलहवीं शताब्दी से पागलपन से जो रोगी थे, जो विक्षिप्त लोग थे, उनको पागल खाने में बंद नहीं रखा जाता था। उससे पहले इनको पागल खाने में बंद नहीं रखा जाता था। सत्रहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी के बाद यूरोप के अंदर पागलों को, विक्षिप्त लोगों को समाज से अलग करके अपराधियों के साथ, अपराधियों की तरह, भगोड़े लोगों की तरह इनके साथ व्यवहार किया गया और इनको पागल खाने में रखा जाता था। और बाद में 19वीं शताब्दी के अंदर जब मनोरोग विज्ञान का उद्भव हुआ, विकास हुआ, तो उन इस विज्ञान ने बताया कि पागलपन को सही किया जा सकता है। पागलपन है, इसका सही ट्रीटमेंट किया जाए तो एक पागल व्यक्ति है वो सामान्य व्यक्ति की तरह व्यवहार कर सकता है। पहले इसको ईश्वर की देन मानते थे, फिर इसको असामाजिक माना गया था, फिर इसको एक सुधार का विषय माना गया था। पहले जो पुलिस का विषय माना गया था, इसे बाद में एक चिकित्सा का विषय माना गया था। तो इस प्रकार से ये पागलपन का इतिहास लिखते हैं कि पहले क्या था, बाद में क्या था और उसके बाद में क्या था। तो इस प्रकार फूको जो अपनी ज्ञान की अवधारणा है वो विकसित करना चाहते हैं प्रत्येक सिद्धांत के अंदर। तो ये क्या कहते हैं कि ज्ञान के विकास में किसी धारणा को बदलने की शक्ति है। किसमें है? ज्ञान के अंदर किसी भी धारणा को बदलने की क्या है? शक्ति है। जिसके पास विशिष्ट ज्ञान है वही शक्तिशाली है। जिसके पास विशिष्ट ज्ञान है वही शक्तिशाली है। ज्ञान ही शक्ति है, ज्ञान ही शक्ति है। और ज्ञान की शक्ति से हम किसी भी व्यक्ति को उसके व्यवहार को बदल सकते हैं। जैसे कि इन्होंने चिकित्सा शास्त्र का उदाहरण देकर कहा कि पागलपन को पहले जब जेलों के अंदर बंद कर दिया जाता था, पागलखानों में बंद कर दिया जाता था, बाद में उनको सुधार गृह में चिकित्सा में भर्ती करके उनमें सुधार किया जाने लगा। तो ये परिवर्तन किसके कारण आया? ये ज्ञान की शक्ति के कारण आया कि लोगों को ज्ञान हुआ, चिकित्सकों को, कि ये जो विषय है, ये पागलपन है, इसका भी इलाज किया जा सकता है। तो इस ज्ञान में ही शक्ति है। तो ज्ञान के उत्पादन से, ज्ञान के उत्पादन से दूसरों पे शासन कर सकते हैं, यानी ज्ञान एक साधन है, ज्ञान एक साधन है। अब ये जो मैं एक एक लाइन बोल रहा हूं ना, इससे प्रत्येक लाइन से प्रश्न पूछा गया है, एक एक लाइन से एक एक प्रश्न पूछा गया है। तो आपको ये लाइन ऐसे ही लग रही होगी कि व्याख्या करने के लिए है, नहीं, इन सबसे प्रश्न पूछे जा चुके हैं और प्रश्न भविष्य में पूछे भी जा सकते हैं। जितना आपको ये दिखाई देता है उतना दिखाई नहीं होता है। अब इस जैसे कंटेंट को तैयार करने में मुझे पंद्रह घंटे लगातार मेहनत लगी है, फिर जाकर ये कंटेंट आपके तैयार होता है। लगभग चार पांच किताबों से पढ़ना पड़ता है। तो एक एक लाइन को आपको देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तभी आप इनसे रिलेटेड जो परीक्षा में प्रश्न आएंगे उनको कर पाओगे, अन्यथा नहीं कर पाओगे। तो इस प्रकार है, उन्होंने पागलपन के माध्यम से, अपने इस अध्ययन के माध्यम से ज्ञान और शक्ति, ज्ञान और शक्ति को स्पष्ट किया। तो उन्होंने कहा कि पागलों और अपराधियों के अपने ज्ञान के माध्यम से जो ज्ञान प्राप्त किया और उससे जो शक्ति प्राप्त की, तो उसके जरिए जेल भी भेजा गया था और जेल से बाहर भी निकाला जा सकता है। और वो आधुनिक जो लोकतांत्रिक देश है, जो फुको है, मार्क्सवादी विचारक हैं, ये कहीं ना कहीं मार्क्सवाद का प्रभाव इन पे आता है। और जो आजकल जो सरकारों की असीमित जो शक्ति है वो उसको नकारते हैं, वो उसको दर्शाते हैं कि किस प्रकार सरकार है अपनी शक्ति के प्रयोग से किसी भी व्यक्ति को जेल में भेज सकती है, कुछ भी कर सकती है। और ऐसा लोकतांत्रिक देशों में देखने को मिलता है। सरकार कभी किसी के नाम पे, कभी किसी के नाम पे अपने विरोधियों को जेल के अंदर भेज सकती है। और इसके पीछे वो क्या मानते हैं? शक्ति मानते हैं, ज्ञान से अर्जित शक्ति। तो इस प्रकार से इन्होंने क्या कहा कि जो जेल भेजने के पीछे कारण था पागलों को, वो क्या था? वो ज्ञानी और शक्तिशाली होने का था। क्या था? ज्ञानी एवं शक्तिशाली होने का तर्क था। और इस तर्क के जरिए एक मासूम जिसका कोई दोष नहीं था, वो उसका एक रोग था और उस रोग के कारण उनको जेल में भेज दिया गया। तो इस प्रकार से ज्ञान और शक्ति के तर्क के द्वारा किसी भी व्यक्ति को जेल के अंदर भेजा जा सकता है। इसलिए वो कहते हैं कि तर्क है वो पागलपन की अंतिम भाषा है। तर्क पागलपन की अंतिम परिभाषा है, यानी तर्क के माध्यम से किसी को भी सही ठहराया जा सकता है, किसी को भी गलत ठहराया जा सकता है। और इसको इन्होंने समाज के लिए एक खतरा माना है। क्या माना है? ये समाज के लिए खतरा है जो इस प्रकार से ज्ञान का उपयोग है वो विरोधियों को जेल भेजने के लिए किया जाता है। तो ये क्यों किया गया? अब इन लोगों को जेल क्यों भेजा गया? ये तर्क दिया गया कि ये समाज के लिए खतरा है। ये तर्क दिया गया कि ये समाज के लिए खतरा है। तो इस प्रकार से जो फूको है वो पागलपन के माध्यम से ज्ञान और शक्ति के संबंधों को बताने की कोशिश करते हैं। तो इनकी जो पहली जो पद्धति रही है आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज या पुरातत्व का ज्ञान, तो उसमें भी यही बात कहते हैं, ये ज्ञान के, ये शक्ति के स्रोतों को खोजने की कोशिश करते हैं कि ज्ञान और शक्ति के सोर्स क्या हैं, इनका उद्गम कहां से होता है, इसको खोजने के लिए ये पुरातत्व का अध्ययन करते हैं। वैसे पुरातत्व क्या है? इतिहास की एक शाखा है, इतिहास या ज्ञान की एक शाखा है जो सभ्यताओं का, प्राचीन सभ्यताओं का क्या करती है? वैज्ञानिक अध्ययन करती है। क्या करती है? सभ्यताओं का वैज्ञानिक अध्ययन करती है। और इसका जो इनका उद्देश्य था फूको का, ये था कि जो विमर्श किया जाता है लोग, क्योंकि जो शक्ति है वो किससे मिलती है? वो विमर्श से मिलती है। एक डॉक्टर के पास शक्ति है, एक डॉक्टर है वो एक व्यक्ति को ठीक कर सकता है या किसी भी कंपनी की दवा लिख के वो उस कंपनी को फेमस बना सकता है। तो उसके पीछे शक्ति आई कहां से? वो जब वो विमर्श करेगा ना, जैसे एक शिक्षक है, एक डॉक्टर है, एक वकील है, तो ये उनके पास शक्ति है, लेकिन शक्ति जब तक प्रयोग में नहीं आएगी तब तक वो शक्ति, अगर एक वकील है तो अगर वो कोर्ट में नहीं जाएगा, घर बैठा है, तो उस शक्ति जीरो है। अगर एक डॉक्टर है और अगर वो घर ही बैठा रहेगा, किसी मरीज को नहीं देखेगा, तो वो शक्ति जीरो है। तो ये शक्ति के लिए क्या जरूरी है? शक्ति के लिए विमर्श या डिस्कोर्स जरूरी है। क्या है? विमर्श एवं डिस्कोर्स है वो जरूरी है। तो इसलिए ये क्या कहते हैं कि शक्ति की बसावली, यानी शक्ति की खोज कहां से हुई, शक्ति का उद्गम कहां हुआ। बसावली का मतलब कि सबसे पहले उसका उद्गम कहां हुआ, उसके बाद कैसे कैसे ये आधुनिक समाज में आई है, इसको जानना चाहते हैं डिस्कोर्स के माध्यम से।
आगे है, कहते हैं कि जो अतीत की जब वो पुरातत्व तत्वों की खोज करते हैं, पुरातत्व की खोज करते हैं, तो वो कहते हैं कि पहले जो विमर्श था वो नगण्य था। वो विमर्श क्या था? नगण्य था। तो विमर्श और ज्ञान का उद्गम है वो लोगों से होता है, सामूहिक तौर पे होता था। तो पहले जो विमर्श होता था वो क्या था? सामूहिक ही था। यानी जो दुर्खिम कहते हैं कि जो प्राचीन समाज था, यांत्रिक समाज था, तो उसमें सारा का सारा क्या था? सामूहिक था। तो विमर्श भी सामूहिक आधार पे होता था, उस विमर्श में व्यक्ति नहीं होता था। क्या नहीं होता था? व्यक्ति नहीं होता था, वो समाज होता था, सामूहिक होता था। और उसके बाद में व्यक्ति की जो शुरुआत है वो हुई है और इसके माध्यम से वो व्यक्ति और ज्ञान को जोड़ते हैं। अब एक बात और कहते हैं, ये बात बात के अंदर इतिहास के अंदर चले जाते हैं। एक बार कमेंट में लिखिए बताइए, अभी वीडियो आपको दिखाई दे रही नहीं दे रही? क्या आवाज आ रही है मेरी? ओके, दिखाई भी दे रहा है। अच्छा, किसी के नेटवर्क प्रॉब्लम हो सकती है घर पे, तो इस वजह से नहीं दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, जो क्वेश्चन है अपने वो लास्ट में लेंगे, बीच बीच में आप क्वेश्चन आ रहे हैं वो लास्ट में लेंगे। अब क्या है कि इन्होंने जो पागलपन का अध्ययन किया वो भी किससे किया? इतिहास में चले गए थे, पुरातत्व चले गए थे, तो वो बार बार पुरातत्व में चले जाते हैं, इतिहास में चले जाते हैं। लेकिन फुको ये कहते हैं कि मैं पागलपन का इतिहास जानना नहीं चाहता। वो अपने आप को इतिहास विरोधी मानते हैं। क्या मानते हैं? इतिहास विरोधी मानते हैं कि मैं इतिहास में जाना नहीं चाहता, मैं इतिहास का निर्माण नहीं करना चाहता। तो इसलिए एक दो बार परीक्षा में पूछा गया है कि ऐतिहासिक असतता, ऐतिहासिक असतता की जो अवधारणा है वो किसने दी? तो Michel Foucault ने दी। इसका कारण वो क्या देते हैं? वो ये देते हैं कि इतिहास के आधार पर वर्तमान को नहीं समझना चाहिए, इतिहास के आधार पर वर्तमान को नहीं समझना चाहिए, बल्कि वर्तमान के आधार पर, वर्तमान के आधार पे अतीत को समझना चाहिए। ये उल्टा करते हैं। इसको इन्होंने क्या कहा है? ऐतिहासिक असतता, यानी इतिहास से हमें वर्तमान में नहीं आना है, वर्तमान चीजों को समझने के लिए हमें इतिहास में जाना है। तो ये जो आपको रेड अक्षर दिखाई दे रहे हैं ना, ये परीक्षाओं में प्रश्न है वो पूछे जा चुके हैं।
आगे इनकी एक और अवधारणा है, the birth of clinic, birth of clinic life and death, the birth of clinic life and death. जब वो पागलपन की बात कर रहे होते हैं तो बाद में वो कहते हैं कि पागलपन का इलाज शुरू हो जाता है, तो फिर वो क्या कहते हैं कि क्लिनिक चिकित्सा शास्त्र का जन्म होता है। तो इसलिए बार बार ये क्लिनिक पागलपन, मैंने कहा था ना इनके दादाजी और इनके पिताजी दोनों डॉक्टर थे, तो हो सकता है उनका प्रभाव इन पे देखने को मिले। तो ये पुस्तक उन्नीस में लिखी थी। इस पुस्तक में इन्होंने जो चिकित्सा क्षेत्र के अंदर बदलाव आए हुए हैं, परिवर्तन आए हैं, उनको रखा है कि किस प्रकार से आधुनिक जो चिकित्सा शास्त्र है उसका उद्भव हुआ है। तो पहले जो इलाज किया जाता था वो बाहरी लक्षणों को देख के किया जाता था, बाहरी शरीर को देख के किया जाता था, जो नाड़ी भेद बोलते थे अपने जो पुराने होते थे लोग है, उनको हम क्या बोलते हैं, नाड़ी भेद, कि नाड़ी को देखकर वो बताते थे कि आपके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। पहले यही होता था, कोई एक्सरे थोड़ी होता था, कोई एमआरआई थोड़ी हुआ करती थी। तो उन्होंने कहा कि पहले इस प्रकार से होता था और शरीर को देखकर निदान किया जाता था, शारीरिक क्लिनिकल विधि इसको कहा है। क्या कहा है? शारीरिक क्लिनिकल विधि इसको कहा है। अठारहवीं शताब्दी के अंदर, अठारहवीं शताब्दी के अंदर नई तकनीक का विकास हुआ, शव परीक्षा, पोस्टमार्टम, शारीरिक जांच, शारीरिक अवलोकन, किसके माध्यम से? मशीनों के माध्यम से। पहले देख नाड़ दे के बताते थे कि टेम्परेचर कितना है, बुखार है या नहीं है। अब क्या करते हैं, अब थर्मामीटर लगा के देखते हैं कि टेम्परेचर कितना है, दर्द कहाँ है, हड्डी कहाँ से टूटी हुई है। पहले तो आइडिया लगाते थे, अब क्या करते हैं, एक्सरे के द्वारा देखते हैं। तो इसे शारीरिक जांच इसे कहा है। तो इस प्रकार से क्लिनिक का जन्म हुआ है। और इसमें साथ में एक लाइन और लिखते हैं, ये लाइफ एंड डेथ। तो अब इस बदलाव से क्या हुआ कि लाइफ और डेथ, जीवन और मृत्यु के बीच में कौन आ गए हैं? जीवन एवं मृत्यु के बीच में डॉक्टर एक महत्वपूर्ण कड़ी बन चुके हैं। डॉक्टर अपने विशिष्ट ज्ञान के आधार पर मरीज को ठीक करते हैं। अगर वो मौत को टाल तो नहीं सकते, लेकिन कुछ देर के लिए रोक भी सकते हैं और हो सकता है वो एक बार टाल भी सके। तो मृत्यु और जीवन के बीच में डॉक्टर आ गया है और डॉक्टर ऐसा किसके आधार पर करता है? अपने विशिष्ट ज्ञान के आधार पर करता है। इससे इनका कोई उद्देश्य नहीं है। इस चीज को बताने के लिए Michel Foucault का कोई उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य क्या है Michel Foucault का? Michel Foucault किसको बताना चाहते हैं? Michel Foucault तो इसको बताना चाहते हैं, शक्ति को बताते हैं कि शक्ति कहां से आती है, शक्ति किस प्रकार से विकसित होती है, शक्ति का उद्गम क्या है। तो ये कहते हैं कि डॉक्टर अपने विशिष्ट ज्ञान के आधार पर क्या करता है, शक्ति उपार्जित करता है, शक्ति प्राप्त करता है, उसके जरिए वो मरीज को देता है। अब ये शक्ति कैसे है?
अब शक्ति से, पावर से बहुत सारी चीजें हैं वो खरीदी जा सकती है। अब ये डॉक्टर देखता है अपने विशिष्ट ज्ञान के आधार पे क्या करता है, मनी प्राप्त करता है, पूंजी प्राप्त करता है। इसी प्रकार से वकील है, डॉक्टर है, मैकेनिक है, अध्यापक है, तो ये विशिष्ट ज्ञान से शक्ति प्राप्त करते हैं। उनके पास शक्ति है, उसका आधार क्या है? विशिष्ट ज्ञान है। क्या है? विशिष्ट ज्ञान है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर डॉक्टर किसी को बोल दे कि आजकल ये अगर आप पाउडर का यूज करोगे, इस कंपनी के पाउडर का यूज करोगे तो आपको कभी रोग नहीं लगेगा। अगर बहुत अच्छा डॉक्टर है तो वो क्या करेगा, जो पाउडर की कंपनी बताई है <coughs> वो क्या है, दिनों दिन प्रसिद्ध हो जाएगी। इसीलिए जब हम बड़ी-बड़ी दवाओं की बात करते हैं तो डॉक्टर एक विशेष कंपनी की दवाई लिख के देते हैं। किसकी लिखते हैं? विशेष, वो हर कोई दवाई नहीं लिखते हैं। अब सेम जो साल्ट है उसकी एक दस रुपए में दवा आएगी और एक सौ रुपए में आएगी। अब वो अपने विशिष्ट ज्ञान के आधार पे सौ रुपए वाली दवा लिखता है, उस कंपनी को वो बताता है। तो ये जो कंपनी है ये पूंजी प्राप्त करेगी, ये शक्ति प्राप्त करेगी, और किसके दम पे करेगी? उस डॉक्टर के ज्ञान के दम पे करेगी। तो ये ज्ञान और शक्ति और व्यक्ति, इन तीनों को ही स्थापित करने में अपनी जितनी भी अवधारणाएं हैं वो सब लगाते हैं। तो फिर इन्होंने चर्चा की डिसिप्लिन एवं पनिश की, अनुशासनात्मक शक्ति की। तो इन्होंने इसका भी इतिहास खोजा कि किस प्रकार से अनुशासन बनाए रखने के लिए जो दंड की व्यवस्था की गई है वो किस प्रकार से आधुनिक समय में पहुँची है। इसको ऑफलाइन देख सकते हैं, आपने जैसे कोर्सेज ले रखा है तो उस कोर्सेज में आपको ये ऑफलाइन मिल जाएगी, अपलोड कर देंगे, एक दिन बाद में होती है। तो इन्होंने क्या किया कि पहले सजा थी, दंड था, वो किस रूप में दिया जाता था? फांसी के रूप में दिया जाता था। फिर कारागृह व्यवस्था आई, तो उन्होंने फांसी से लेकर जो प्रतिशोध के कानून थे, क्या थे? प्रतिशोध के कानून, हाथ के बदले हाथ, आँख के बदले आँख, खून का बदला खून, जो पुरानी फिल्मों के अपने डायलॉग होते हैं। तो उससे लेकर बाद में प्रतिशोध, पहले प्रतिशोध आया, फिर प्रतिरोध आया, अब सुधारात्मक आ गया है। कानून का स्वरूप, दंड का स्वरूप कैसा हुआ है? पहले क्या था? प्रतिशोध था, फिर प्रतिरोध हो गया, और अब क्या है? सुधारात्मक हो गया है। क्या हो गया है? सुधारात्मक हो गया है। तो इस सब का इन्होंने अध्ययन किया है अपनी इस पुस्तक के अंदर। यानी पहले क्या है, शरीर का नियमन किया जाता था, शरीर को रोका जाता था, प्रतिशोध और प्रतिरोध से शरीर को रोका जाता था। अब किसका नियमन किया जाता है? अब आत्मा का नियमन किया जाता है। तो इन्होंने शक्ति की सूक्ष्म भौतिकी की चर्चा की है कि किस प्रकार फांसी से लेकर कारागृह व्यवस्था तक शरीर के नियमन से आत्मा के नियमन तक की यात्रा का वर्णन है वो इन्होंने किया है। और कहा कि उन्नीस सौ सत्रह सौ सत्तावन से 1830 की अवधि में अपराधियों को कारागृह में रखा जाता था। किसमें रखा जाता था? जेलों के अंदर रखा जाता था। तो वो क्या करते थे? बंदियों को विकृत कर देते थे। क्या कर देते थे? विकृत कर देते थे उनकी मानसिकता को। और सत्ता में जो काबिज लोग थे, सत्ता में जो काबिज लोग थे, वो क्या करते थे? पहले सार्वजनिक तौर पे अपराधियों के साथ अमानवीय व्यवहार करते थे। जैसे कि आज भी कई क्षेत्रों के अंदर आप देखते हो कि जो कुछ कंट्रीज ऐसी हैं वहाँ सरेआम कोड़ा मार की सजा दी जाती है। क्या दी जाती है? सरेआम कोड़ा मारने की सजा है वहाँ दी जाती है। और ये तो पहले तो बड़ा सामान्य सा व्यवहार था किसी को दंडित करने का, तो सार्वजनिक तौर पे अमानवीय व्यवहार किया जाता है। तो इस आधार पे वो क्या कहते हैं कि सक, जो सत्ता है, जो शासक वर्ग है, वो अपने आप में बहुत बड़ी शक्ति रखते हैं। क्या रखते हैं? बहुत बड़ी शक्ति रखते हैं। कौन रखते हैं? सत्ता अपने आप में बहुत बड़ी शक्ति है। ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है। शक्ति की सूक्ष्म भौतिकी की यात्रा का वर्णन किसने किया? Michel Foucault ने किया। ये भी प्रश्न है वो पूछा जा चुका है। तो ये कहते हैं कि जो कारागृह व्यवस्था हुई है, विकसित हुई है, ये किसकी then है? ये कारागृह की जो व्यवस्था है या दंडित देने की जो व्यवस्था है वो किसके कारण उत्पन्न हुई है? तो वो कहते हैं कि ये सब पूंजीपतियों के आधिपत्य के कारण होता है। तो ये जो सत्ता है, सत्ता की शक्ति है, वो पूंजीपतियों के हाथ में है और पूंजीपति अपने आधिपत्य के लिए इस शक्ति का प्रयोग करते हैं और कारागृह के अंदर लोगों को डाल देते हैं। जो भी पूंजीवाद का विरोध करता है, पूंजीवाद को उन्होंने कहा है सत्ता की आधुनिक जो है वो क्या है? सत्ता है। तो आधुनिक सत्ता के आधार पे जो शक्ति प्राप्त होती है उसके पीछे क्या है? पूंजीवादी व्यवस्था है। और पूंजीवाद है वो किसी को भी जो विरोध करता है उसको सलाखों के पीछे पहुँचा सकता है। तो इस प्रकार उन्होंने क्या किया, इसके माध्यम से भी, कारागृह के माध्यम से शक्ति की ही अवधारणा को वो स्पष्ट करना चाहते हैं। तो इससे पहले अपराध शास्त्र एक बहुत बड़ा अपराध शास्त्र है, वो एक बहुत बड़ा चैप्टर है और आपके लगभग सभी परीक्षा में पूछा जाता है अपराधों के बारे के अंदर। अपराध कितने प्रकार के होते हैं, सजा के प्रावधान कितने प्रकार के होते हैं, इसके आपराधिक सिद्धांत कौन-कौन से है, जेल की व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ हो, इस प्रकार के प्रश्न है वो हर परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इन पे एक सीरियल चलेगी, लगभग 10 एक वीडियोस बनेंगे और अपराध शास्त्र है वो मेरा फेवरेट विषय भी है।
तो इस पे जब हम आगे मौका मिलेगा तब हम करेंगे। तो कुछ बातें बताई इन्होंने। इससे पहले क्या माना जाता था कि अपराधी है वो जन्मजात होते हैं। क्या होते हैं? अपराधी जन्मजात होते हैं। किसने कहा था कि अपराधी जन्मजात होते हैं? लोम्ब्रोसो ने कहा था। क्या कहा था? लोम्ब्रोसो ने कहा था कि अपराधी है वो जन्मजात होते हैं। लेकिन बेकेरियो ने सत्रह है शायद तक, सत्रह के अंदर या अठारह है, दोनों में से कोई एक है, पर कहा कि अपराधी है वो जन्मजात नहीं होते हैं। बेंथम को बाद में बेंथम आए तो उन्होंने जो कारागृह के अंदर सुधारों की वकालत की, और पहले तो जो कारागृह थे उनके अंदर शरीर को अमानवीय यातनाएं दी जाती थी, तो इनके आधार पर जब सुधार हुआ तो शरीर की बजाय आत्मा या चेतना को दंड देने का व्यवस्था की गई कि उसको समाज से अलग कर दो। उसको क्या कर दो? समाज से अलग कर दो, तो उसकी चेतना में ये बात आएगी और हो सकता है उसके अंदर सुधार हो जाए। तो इस प्रकार से वो क्या कहते हैं, एक बात और कहते हैं कि अनुशासन बनाए रखने के लिए कारागृह व्यवस्था की गई है। ये मैं जितने भी क्वेश्चन आपको लास्ट में लूंगा। तो अनुशासन के तौर पे इन्होंने क्या कह दिया कि समाज ही एक बहुत बड़ा कारागृह है। अनुशासन बनाए रखने के लिए समाज ही बहुत बड़ा कारागृह है। केवल कारागृह ही नहीं, दंड की व्यवस्था है वो स्कूलों के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर, कारखानों के अंदर भी अनुशासनात्मक कार्रवाई है। और फिर वही बात कहते हैं कि जेल है वो ज्ञान का एक उपकरण है। जे, जेल है वो ज्ञान का उपकरण है। तो यानी हर बात को वो ज्ञान पे, ज्ञान की शक्ति पे और व्यक्ति पे ले आते हैं।